नमस्कार दोस्तों, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको हर तरह की रिक्रूटमेंट की खबर दी जाती है। तो चलिए, EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL से जो रिक्रूटमेंट आई है पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। जो आपके कॉमन डाउट हैं, जैसे कि अगर आपका बीएड नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हो या नहीं, सीटेट अगर आपका पास है या नहीं है तो आप अप्लाई कर सकते हो या नहीं, डोमिसाइल यानी कि आपका निवास प्रमाण पत्र अगर है या नहीं है उस स्टेट से तो अप्लाई कर सकते हो या नहीं, कोई अगर चाहता हो कि टू पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता हो तो वो कर सकता है या नहीं, एज का क्या क्राइटेरिया है और सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। मेरे बताए गए सारे डाउट्स को मैंने कोशिश करी है कि मैं बता दूं, आपके सामने रख दूं आसान भाषा में। अगर फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता हो आपका तो आप मुझे मेल कर सकते हो। सिंपल से आप जीमेल पे आइए और मुझे मेल कर लो, वहाँ पे लिखना योर MithunSingh, जी हाँ, your MithunSingh at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल कर सकते हो, या फिर अगर आप इंस्टा पे हो तो मुझे फॉलो कर लो at the rate I MithunSingh, वहाँ से भी आप क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हो। योर MithunSingh पे मैं मिल जाऊंगा इंस्टा पे, वहाँ भी डाउट को आप पूछ सकते हो। तो चलिए आते हैं वीडियो पे और कोशिश करेंगे आपके सारे डाउट को क्लियर करने की। EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL से जो टीचिंग स्टाफ की रिक्रूटमेंट आई है उसके बारे में। तो सबसे पहले देखिए, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अगर आपको ये नोटिफिकेशन खुद से चाहिए, खुद से पढ़ना चाहते हो तो कोई बात नहीं है, ले सकते हो आप। आपको हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पे आपको जो है इसकी लिंक मैं आपको दे देता हूँ कमेंट सेक्शन में, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, तो जुड़िए आप वहाँ से और Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे मैंने इसकी जो पीडीएफ है वो कल ही डाल दी है, तो आप पीडीएफ को खुद से पढ़ सकते हो। अगर आपके अंदर नॉलेज है और आप सब कुछ आसान भाषा में समझते हो तो आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, पीडीएफ पढ़िए और आराम से अपना काम निकालिए। अब देखो, अगर आप नए हो, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो, एक्चुअली मेरा नहीं, ये आप सभी का चैनल है, तो आप चैनल को subscribe कर लीजिए नीचे रेड बटन दबा करके, और उसके बगल में जो नन्ना मुन्ना सा बेल आइकन है उसे ज़रूर दबा दें, तभी आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी, अदरवाइज आप मिस आउट हो जाओगे, यूट्यूब आपको वीडियो नहीं दिखाएगा। तो देखिए आगे बढ़ेंगे, पूरी बात आपको बताएंगे बिल्कुल आसान भाषा में। उससे पहले आपसे एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूं, आपको बस इतना बताना है कि अगर एक पीएच स्केल है, यहाँ पे पीएच स्केल में 0, 7 और 14 होता है, तो 7 से लेकर के अगर 7 से 14 के बीच में अगर किसी का वैल्यू आता है तो वो क्या होगा, एसिड होगा, बेसिस होगा या सॉल्ट होगा। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। मैं देखना चाहता हूँ कितने अच्छे बच्चे जुड़े हुए हैं पढ़ाई को लेकर, वो सीरियस है। सारे जो लोग भी आंसर करेंगे सारे लोगों का हार्ट शेप जरूर बनाऊंगा मैं। तो चलिए अब देखिए, सबसे पहले ना फंडामेंटल चीज़ें देख लो आप एक बार फिर से। एक तारीख से 1 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक फॉर्म का अप्लाई होगा। आप जल्द से जल्द अप्लाई कर लें। लास्ट डेट के वेट में रहोगे तो हो सकता है कि सर्वर क्या हो, डाउन हो जाए और आपको दिक्कतें झेलने पड़े। तो देखो, होशियार बनने से ज़्यादा बेहतर है कि थोड़ा सा मूर्ख बनो और जल्द ही अप्लाई कर दो।
अब देखो फी जो है आपका एक पाँच तक, यानी कि एक मई तक आप जो है अप्लाई कर, फॉर्म जो है पैसे के लिए पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट के लिए आपको थोड़ी सी सहूलियत दी गई है। फी कितना रहने वाला है? प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के लिए दो हज़ार रुपये और टीजीटी और पीजीटी के लिए पंद्रह सौ रुपये। अगर आप टू पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे तो आपको दोनों के लिए अलग पंद्रह सौ पंद्रह सौ देना होगा। अब देख लो करेक्शन, अगर आपका गलती हो जाता है फॉर्म में कुछ भरने के लिए तो चार से छः मई तक आप इसे करेक्ट कर सकते हो और एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड होगा, वो अलग बातें हैं, वो आपको पता चल ही जाएगा। आप हमारे Telegram channel से जुड़ जाइए, वहाँ से जान सकते हो। अब देखो ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, recruitment dot N T A dot N I C dot in. उसके बाद ये जो लिखा हुआ है आप देख सकते हो, मैं इतना बड़ा बोल नहीं सकता हूँ। यहाँ से आप जाके सारी चीज़ों को देख सकते हो। तो सबसे पहले ना मैं जो आप लोगों को शुरू में क्वेश्चन पूछा था उसके सारे आंसर आपको मैं कर देता हूँ। सबसे पहले देखो, अगर आपका बीटीसी है, डीएलएड है, तो आप देखो मेरे भाई आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, बिल्कुल नहीं, ये लोग एलिजिबल नहीं होंगे, आप वापस चले जाओ। वीडियो पूरी देखने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आपका सी टेट का पेपर टू, ध्यान से सुनना, पेपर टू अगर आपका पास नहीं है तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर आपका पेपर टू क्लियर है सी टेट का या फिर किसी भी स्टेट का, जैसे कि सपोज कर लो कि मैं मध्य प्रदेश का हूँ या झारखंड का हूँ, तो मैं झारखंड से अप्लाई कर रहा हूँ, तो मेरे पास जे टेट सर्टिफिकेट होना चाहिए पेपर टू पास का, समझ रहे हो मेरी बात को, तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। तो पहली बात, जिनका नहीं है वो वापस चले जाइए। अब देखो तीसरी बात आती है ना डोमिसाइल की। अब डोमिसाइल यानी कि मैं अगर इसे आसान भाषा में कहूँ कि अगर कोई झारखंड का है और वो मध्य प्रदेश से अप्लाई करना चाहता है तो कर सकता है? नहीं कर सकता है। आप एमपी से हो यानी कि मध्य प्रदेश से हो तो एमपी के रहने वाले एमपी के लिए ही एलिजिबल होंगे, झारखंड वाले झारखंड के लिए ही एलिजिबल होंगे। और जहाँ से पोस्ट नहीं आई है वो क्या करें, वो वापस जाएं। यूपी में टीजीटी पीजीटी के लिए रिक्रूटमेंट आई है, वहाँ पे ऐसा कोई बैरियर नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, मैंने उस पर एक वीडियो कल ही बना दी है, आप वहाँ से देख सकते हो। और हाई स्कूल के लिए अच्छी हैंडसम सैलरी मिलेगी, वहाँ अप्लाई कर लो, या फिर वेट करो और अपने आप को तपाओ और अच्छा कर पाओ, तब जो है कहीं जॉब आएगी तो आप देख लेना। आगे देखिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में, वो आपको मैं नीचे बता दूंगा, सब्जेक्ट से आपके सामने पढ़ के रख दूंगा सारे चीज़ों को। अगर कोई चाहता है कि वो पीजीटी के लिए भी एलिजिबल है, टीजीटी के लिए एलिजिबल है, तो क्या वो दोनों पोस्ट भर सकता है? जी हाँ, माई आंसर is yes, जी हाँ आप भर सकते हो। लेकिन ध्यान रखना, पीजीटी के लिए अगर आप चाहते हो कि मैथमेटिक्स से भरना चाहते हो और आप आपका अगर हिंदी भी बन रहा है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हो। टू डिफरेंट पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। आप चाहो तो पीजीटी टीजीटी के लिए अप्लाई कर दो, या फिर टीजीटी प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर दो, प्रिंसिपल और टीजीटी के लिए, या फिर पीजीटी और प्रिंसिपल के लिए अप्लाई कर दो, ये सब वैलिड होगा। अब देखो अगर आपका पीजीटी भी है और वाइस प्रिंसिपल के लिए करना चाहते हो तो कर सकते हो, टीजीटी है प्रिंसिपल के लिए करना चाहते हो कर दो, दो अलग अलग पोस्ट, सारी बातें क्लियर हो गई होगी। अब अब देखो एज के बारे में, देखो मैं पेज नंबर सिक्सटीन चलता हूँ, मैंने पहले ही इसको पढ़ रखा है, और पेज नंबर सिक्सटीन पे आपको सारी एज के बारे में जो है रिलैक्सेशन वगैरह जो भी है वो देख सकते हो यहाँ से।
जी हाँ, एक्चुअली ये पेज नंबर 15 ही है, मैंने गलत पढ़ दिया था। 15 पे आपको सारी नॉलेज मिल जाएगी। देखो एज रिलैक्सेशन पॉलिसी क्या है, सबसे पहली बात एज क्या होता है वो जान लो आप, किसके लिए क्या क्या एज है वो आप यहाँ से देख सकते हो। मैं सबसे पहले एज बता देता हूँ। अगर आप प्रिंसिपल पोस्ट के लिए जाना चाहते हो तो आपका एज 50 से अधिक नहीं होना चाहिए। वाइस प्रिंसिपल के लिए 45 एज है, पीजीटी के लिए 40 साल है और जनरल वाले के लिए एससी एसटी के लिए छूट जो मिलता है वो मिलेगा आपको। टीजीटी के लिए यहाँ से देख सकते हो आप 35 ईयर्स एज है। क्लियर हो गई बातें, कोई भी डाउट आपका नहीं रहना चाहिए। अब देखो एज में छूट किसे मिलेगी और एज काउंट कब होगा। एज काउंट होगा आपका 30 अप्रैल 2021 के अकॉर्डिंग आप एज को नापना, नापना क्या वो काउंट कर लेना, माप तो नहीं सकते ना एज को। अब देखो यहाँ पे एज रिलैक्सेशन पॉलिसी है। अगर आप एस सी एस टी से आते हो तो आपका 5 इयर्स का एज मिलेगा। अगर आप टीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो 35 प्लस 5 यानी कि 40 साल अगर आपकी एज है तो आप टीजीटी के लिए एलिजिबल हो एस सी एस टी वाले। और ओबीसी वाले के लिए 3 इयर्स का एज रिलैक्सेशन यानी कि 38 इयर्स तक भी आप अप्लाई कर सकते हो। लेकिन जनरल वाले के लिए क्या है, जनरल वाले 35 ईयर्स से ज़्यादा अगर उनका एज हो गया है तो you are expired भाई, आप बूढ़े हो चुके हो इस पोस्ट के लिए। अब देखो आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि जिन्होंने गवर्नमेंट जॉब करी है, गवर्नमेंट में 3 साल तक अगर पढ़ा, कोई भी काम किया हो, रेलवे में हो, कोल माइंस में हो, कहीं भी हो, तो उसको 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और जो यूटी जम्मू कश्मीर में जिन्होंने 5 साल बिताया है, एक्चुअली जिन्होंने ये इस ईयर से यानी कि 1980 से लेकर 89 तक जो रहे हैं वहाँ पे, उन्हें 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अब देखो जो पर्सन डिसेबल हैं, दिव्यांग हैं, विकलांग हैं, देखो मैं इन शब्दों में नहीं पढ़ूंगा, सिंपल सी बात है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हो तो आपको जो है एस सी एस टी वाले के लिए 15 साल का छूट मिलेगा एक्स्ट्रा, ओबीसी वाले के लिए 13 साल और जनरल वाले के लिए 10 साल अलग से मिलेगा। यानी कि टीजीटी के लिए आपका जो एज होगा वो हो जाएगा 45, हाँ 45 हो जाएगा अगर आप जनरल से हो तो। सारी बातें क्लियर कर रहा हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ी सी लेंथ जो है इसकी बड़ी हो जाएगी, घबराने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ों को क्लियर करूँगा तभी आप जो है डाउट आपका जो है वो क्लियर हो पाएगा। अब देखते हैं syllabus क्या होने वाला है, इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। देखो syllabus बहुत लेंदी होने वाला है, अगर मैं इसे में इसी में उसे इंक्लूड कर दूं तो वो फिर ठीक नहीं होगा और आपके लिए क्या होगा, दिक्कत आएगी आपको। तो देखो फी के बारे में जो बातें हैं वो यहाँ से आप देख सकते हो। अब देखो मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की कि क्या है इसका syllabus और AGE CRITERIA को मैंने डिस्कस कर दिया। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को देखना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। तो देखो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कहाँ है, वेट अ मिनट, मैं कोशिश करता हूँ आपके सामने रख दूँ। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बारे में आपको पूरी बात बताई जाएगी। अगर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं होता है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, याद रखना इस बात को, आप जो है नहीं कर पाओगे। देखो एक सेकेंड भाई, कहाँ हो, आ जाओ।
एक मिनट भाई, एक मिनट, अरे कहाँ गया जी, हाँ ये रहा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन। अब देखो पीजीटी के लिए सारे लोगों का यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देख लेना तभी अप्लाई करना। देखो पीजीटी के लिए क्या है, अगर आप पीजीटी में अगर आपका इंग्लिश रहा है तीनों साल तो आप पीजीटी इंग्लिश के लिए एलिजिबल हो। हिंदी वाले के लिए देख लो, हिंदी या संस्कृत, अगर हिंदी या संस्कृत के लिए एलिजिबल चाहते हो तो आपका सब्जेक्ट हिंदी एक ज़रूरी है। अगर जिनका हिंदी है तो वो हिंदी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जिनका संस्कृत है उनके लिए हिंदी भी होना ज़रूरी है। मैथमेटिक्स वाले के लिए मैथमेटिक्स होना चाहिए, साथ साथ में फिजिक्स वाले के लिए देखो क्या है, फिजिक्स वाले के साथ दिक्कत है, उन्हें जो चाहिए और भी न्यूक्लियर फिजिक्स वगैरह होना चाहिए। यहाँ से आप देख सकते हो इन चीज़ों को। अब देखो टीजीटी वाले में ना सबसे ज़्यादा दिक्कत आपको टीजीटी वाले में दिखेगा, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पे नहीं बन पाता है। तो देखो यहाँ ध्यान रखना, हिंदी आपका तीनों साल कंप्लीट होना चाहिए, लैंग्वेज वाले के लिए कोई दिक्कत है नहीं, तीनों साल आपका इंग्लिश होना चाहिए। एसएसटी के लिए देखो any two of the following main subject at graduation level, दो आपका मेन होना चाहिए, हिस्ट्री ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स में से कोई एक, या फिर पॉलिटी साइंस के लिए दो आपका कंपलसरी है। उसके बाद देखो ये सब में से कोई एक होना चाहिए या फिर हिस्ट्री या ज्योग्राफी एक होना ही चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो जाओगे एसएसटी टीचर के लिए। अब मैथमेटिक्स वाले के लिए क्या है, मैथमेटिक्स आपका मेन अगर सब्जेक्ट है तो आपका सेकेंड सब्जेक्ट मस्ट भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंप्यूटर साइंस होना चाहिए, इकोनॉमिक्स या कॉमर्स भी चलेगा। अब साइंस वाले के लिए क्या है, अगर आपका मेन सब्जेक्ट बॉटनी, जूलॉजी या केमिस्ट्री है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हो। दो कॉम्बिनेशन जरूर बनना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हो। बीएड तो होना ही चाहिए। तो ये बातें हैं। अब देखो, अब मैंने इतनी बात आपको बताई, इसके बावजूद आप लोगों के मन में बहुत सारे डाउट होंगे, मुझे पता है, तो कमेंट में आइए। इतनी बात जानने के बाद अगर आपका डाउट रहता है तो मैं अप्लाई करूँ, रिप्लाई कर दूंगा। अगर आपका सेम क्वेश्चन रहा जो मैंने वीडियो में बता रखी है, उसके बावजूद अगर आपने पूछा तो फिर मैं रिप्लाई नहीं करने वाला हूँ। वीडियो को पूरे देख लो आप। अब देखो कोई डाउट रह जाता है तो मैंने कहा Instagram पे आइए, आई MithunSingh पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। कोई भी डाउट हो तो वहाँ आप मुझसे पूछ सकते हो, सारी जानकारी आपको वहाँ पे दी जाएगी। या फिर आप मेल कर लो your MithunSingh at the rate Gmail dot com पे, इन्फॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। Thank you so much, you guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thank you so much.